तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो चार साल के बाद में सभी को नहीं हटाया जाएगा, 25 परसेंट रखा जाएगा, रेगुलर होंगे और 75 परसेंट को हैंडशेक, गोल्डन हैंडशेक कहिए कि उनको एक अच्छा पैकेज दे करके देने का प्रावधान शायद गवर्नमेंट ने ऐसा किया है, अनाउंस किया गया है।
पचहत्तर, हाँ।
अग्निपथ सिस्टम जो है टूर ऑफ ड्यूटी के तहत जो लाया जा रहा है वो फ्लॉड है, उसमें आ, मतलब बहुत कमियां हैं और शायद कहीं ना कहीं राष्ट्रीय सुरक्षा को भी एक तरह से मैं बोलूँगा कि कॉम्प्रोमाइज़ किया जा रहा है लॉन्ग रन में। इतना ज़्यादा नहीं सोच करके कि इसके आर्म्ड फोर्सेज पे, राष्ट्रीय सुरक्षा पे, समाज पे क्या फ़र्क पड़ेगा, यह नहीं सोच करके सिर्फ और सिर्फ यह सोचा गया है, मतलब कि उसका पलड़ा भारी है सोचने का कि आ, कैसे पैसे बचाए जाएं पेंशन में, शिक्षण क्षेत्र में, ट्रेनिंग एरिया में। वहां पे लिखा रहेगा ट्रेनिंग में पसीना बहाओ और युद्ध में खून बचाओ। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पे आप ट्रेनिंग में पसीना बचा रहे हैं, यानी कि छह महीने की ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली लहू बहेगा लड़ाई के दौरान। सो देयरफॉर ये सिस्टम फ्लॉड है। हम हाफ ट्रेंड रिक्रूट्स को भेज रहे हैं कहां पे, फ्रंट लाइन में लड़ाई लड़ने के लिए। बोलने के लिए बोल देते हैं हम पैरामिलिट्री फोर्सेज में दे देंगे, हम कॉर्पोरेट में दे देंगे। क्या पैरामिलिट्री फोर्सेज का प्रशिक्षण बंद करवा दिया है कि ऑल राइट अभी पैरामिलिट्री फोर्सेज में प्रशिक्षण बंद, अब जो आर्मी से जो युद्धवीर हमारे अग्निवीर आएंगे यही लोग पैरामिलिट्री फोर्सेज में जाएंगे। इन चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं दे करके ज्यादा ध्यान दिया गया है दो मुद्दों पर, रोजगार कैसे मैं दिखाऊं कि मैं ज्यादा दे रहा हूं और मैं ये दिखा रहा हूं कि पेंशन की बचत कैसे हो। तो क्या पेंशन की बचत आज हमारा राष्ट्रीय सुरक्षा पे भारी पड़ गया है? मेरा
बिहार में व्यवसाय का सुनहरा अवसर लेकर आए हैं Aarna cashew nuts and raisins, जो आपको सबसे हाइजीनिक और फ्रेश ड्राई फ्रूट्स एवं मसाले उपलब्ध कराएंगे। डिस्ट्रीब्यूटर्स और सुपर स्टॉक से जुड़ने के लिए नौ आठ तीन पाँच पाँच नौ आठ नौ दो आठ पर संपर्क करें। आरना से जुड़ना और इसकी फ्रेंचाइजी लेना एकदम मुफ्त है।
भारत सरकार ने आर्मी को लेकर के, यानी आर्मी बहाली को लेकर के एक नया स्कीम चालू किया है। इसकी इस जो स्कीम है उसका नाम रखा गया है अग्निपथ, और उसमें जो काम करेंगे उनको कहा जाएगा अग्निवीर। लेकिन कई जो सेना के जो पूर्व अधिकारी हैं कई आपत्ति दर्ज कर रहे हैं। हमारे साथ ब्रिगेडियर प्रवीण कुमार जी हैं जो काफ़ी लंबे समय से, लगभग तीस साल से ज़्यादा तक जो है उस सेना में अपना एक तरह से योगदान देते रहे हैं। प्रवीण जी, जिस प्रकार से ये बातें आई कि चार साल के लिए जो है ड्यूटी होगी, उसके बाद जो है उनको पद से मुक्त कर दिया जाएगा, आप सेना में रहे हैं, क्या असर पड़ेगा, क्या ये जो सरकार का तरीका है बहाली करने का, उस पर आपका क्या कहना है?
वेल, सबसे पहले तो आपके श्रोताओं, आपके दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, जय हिंद।
देखिए, ये जो अग्निपथ सिस्टम एंड अग्निवीर जो रिक्रूट नए होंगे उनके बारे में जो बताया जा रहा है, ये हमारे पूर्व सैनिकों, रिटायर्ड लोगों के बीच में काफ़ी दिनों से वाद विवाद हम लोगों ने किया है, विचारणीय विषय रहा है और इसलिए मैं जो अभी बातचीत करूंगा वो काफ़ी डेलिब्रेशन और एक काफ़ी लोगों की जो राय है उसी से ताल्लुक़ रखता हुआ एक तरह से बातचीत करूंगा। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो चार साल के बाद में सभी को नहीं हटाया जाएगा, 25% रखा जाएगा, रेगुलर होंगे और 75% को हैंडशेक, गोल्डन हैंडशेक कहिए कि उनको एक अच्छा पैकेज दे करके देने का प्रावधान शायद गवर्नमेंट ने ऐसा किया है, अनाउंस किया गया है।
पचहत्तर, हाँ।
मेरे विचारों में और बहुत सारे पूर्व सैनिकों के विचारों में यह जो अग्निपथ सिस्टम जो है टूर ऑफ ड्यूटी के तहत जो लाया जा रहा है वो फ्लॉड है, उसमें आ, मतलब बहुत कमियां हैं और शायद कहीं ना कहीं राष्ट्रीय सुरक्षा को भी एक तरह से मैं बोलूँगा कि कॉम्प्रोमाइज़ किया जा रहा है लॉन्ग रन में। और जो हमारे यूनिट्स हैं, army units, armed forces units, वो भी उनकी ऑपरेशनल तैयारी जो है वो भी कॉम्प्रोमाइज होएगी और साथ ही सामाजिक सुरक्षा को भी अंततः कहीं ना कहीं एक खतरा उत्पन्न होएगा। सो ये इतना ज़्यादा नहीं सोच करके कि इसके आर्म्ड फोर्सेस पे, राष्ट्रीय सुरक्षा पे, समाज पे क्या फ़र्क पड़ेगा, यह नहीं सोच करके सिर्फ और सिर्फ यह सोचा गया है, मतलब कि उसका पलड़ा भारी है सोचने का कि आ, कैसे पैसे बचाए जाएं पेंशन में और एम्प्लॉयमेंट हम जनरेट करके क्लेम करें कि हम बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे दिया। ये शायद ये जो दो मुद्दा है ये हावी हो गया है बाकी के मुद्दों पे, जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा, यूनिटों का ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस और यूनिटों की इफेक्टिवनेस उनके बनिस्बत। जैसे कि मैं बताना चाहूंगा कि ट्रेनिंग अभी सिर्फ छह महीने की ट्रेनिंग देंगे, पहले एक साल का ट्रेनिंग होता था, यानी हाफ ट्रेंड, अगर मोटे तौर पे बोलूं अर्ध प्रशिक्षित, जबकि सेना में हम सभी को सिखाया गया है, आप जाइए प्रशिक्षण क्षेत्र में, ट्रेनिंग एरिया में, वहां पे लिखा रहेगा ट्रेनिंग में पसीना बहाओ और युद्ध में खून बचाओ। लेकिन यहां क्या हो रहा है, यहां पे आप ट्रेनिंग में पसीना बचा रहे हैं, यानी कि छह महीने की ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली लहू बहेगा लड़ाई के दौरान। सो देयरफॉर ये सिस्टम फ्लॉड है। हम हाफ ट्रेंड रिक्रूट्स को भेज रहे हैं कहाँ पे? फ्रंट लाइन में लड़ाई लड़ने के लिए। याद रहे, इनका एक मुद्दा ये भी है कि हम सेना का जो औसत आयु है उसको कम ला रहे हैं और जो अभी बत्तीस के लगभग है, बत्तीस साल, वो हम अगले छः सात वर्षों में तकरीबन छब्बीस साल के करीब ले आएंगे, तो यंग रखेंगे। लेकिन क्या इसको हम फॉडर कैनन बोलते हैं, यानी कि चारा किसी तोपखाने में डालने वाला, क्या आप उसको मरने के लिए भेज रहे हो? सो मेरी समझ से यदि वो ट्रेन नहीं है पूरी तरह से तो क्या कर रहे हैं आप? तो अभी जो कहेंगे कि जनाब अभी भी तो जो नए रिक्रूट जाते हैं तो उन वो भी तो फ्रंट में जाते हैं, यस, लेकिन उनकी संख्या कम रहती है। ऐसा नहीं रहेगा कि पचहत्तर परसेंट अगर निकाल दिया गया हो तो पचहत्तर percent over a period of time अगले दस सालों में ऐसा रहेगा कि पचहत्तर परसेंट फ्रेश रहेगा, सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट ही रेगुलर रहेगा न्यूक्लियस। सो देयरफॉर ये कहीं ना कहीं इन चीज़ों को देखा जाए तो ये फ्लॉड हैं। और ये जो पचहत्तर परसेंट निकलेंगे उनके लिए क्या आपने देखा है? जो अभी मैंने पहले बोला सामाजिक अनरेस्ट की भी चीज हो सकती है, यानी कि ये ट्रेंड सोल्जर है, हथियार चलाना जानता है, युद्ध कला में निपुण हो गया है चार साल में, उसके बाद क्या करेगा?
उसके बाद क्या करेगा?
कोई लंबी सोच नहीं दिया हुआ है। बोलने के लिए बोल देते हैं हम पैरामिलिट्री फोर्सेज में दे देंगे, हम कॉर्पोरेट में दे देंगे। क्या पैरामिलिट्री फोर्सेज का प्रशिक्षण बंद करवा दिया है कि ऑल राइट अभी पैरामिलिट्री फोर्सेज में प्रशिक्षण बंद, अब जो आर्मी से जो युद्धवीर हमारे अग्निवीर आएंगे यही लोग पैरामिलिट्री फोर्सेज में जाएंगे? ऐसा नहीं है। और क्या जो चार साल तक बंदा जिसने थोड़ी हथियार अच्छे से चलाना सीख लिया, अच्छे से चला, चार साल में सीख लिया, लेकिन जब पूरा सीख लिया आपने उसको हटा दिया, तो क्या कॉर्पोरेट बोर्ड में हथियार चलाने वाले और दौड़ने वाले की जरूरत है?
तो क्या इसको माना जाए कि जो एक तरह से प्रेशर है पेंशन का कि भाई बहुत पैसे खर्च होते हैं आर्मी पर, और दूसरी तरफ जो सरकार की किरकिरी होती है कि सरकार जो है रोजगार पे ध्यान नहीं दे रही है, क्या इसको एक तरह से आ, कारपेट के नीचे रखने का ये काम किया जा रहा है?
एग्जैक्टली, मैं वही बोला कि इन चीजों पे राष्ट्रीय सुरक्षा, हमारे आर्म्ड फोर्सेज की ऑपरेशन करने की क्षमता की तैयारी, इन चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं दे करके ज्यादा ध्यान दिया गया है दो मुद्दों पे। रोजगार कैसे मैं दिखाऊं कि मैं ज्यादा दे रहा हूं, और मैं ये दिखा रहा हूं कि पेंशन की बचत कैसे हो। तो क्या पेंशन की बचत आज हमारा राष्ट्रीय सुरक्षा पे भारी पड़ गया है? मेरा ये क्वेश्चन है। सो देयरफॉर, या फिर कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि क्या हमारे युवा वर्ग की जो मजबूरी है, जो व्यवस्था है रोजगार पाने की, क्या उसका फायदा उठाया जा रहा है कि जनाब चलो हम तुम्हें चार साल के लिए देते हैं और युवा ये सोचेगा कि कम से कम चार साल के लिए तो मिल रहा है। नहीं, वो युवा यही सोचेगा कि नौकरी मिल भी गया लेकिन नहीं भी मिला। वो ये सोचेगा चार साल में तो चार, जब वो जान रहा है कि चार साल के बाद मुझे हटा दिया जाएगा, उसका डिसिप्लिन जहां रहेगा वहां पर उसका डिसिप्लिन, उसका मोराल, उसका लड़ने के लिए जो एक होता है जज्बा और यूनिट का ट्रेडिशन, ये सब चार साल में सीखता है और तब वो निपुण एक सिपाही सोल्जर बनता है, तब वो उसका एक्चुअली वैल्यू एडिशन होता है यूनिट में, और तब हम उसको निकाल दे रहे हैं।
हम्म। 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 उसके बाद उसका सामाजिक क्या स्थिति रहेगा? खुद वो उसके उसका जो मॉडल है वो खुद डाउन हो जाएगा कि हम यहाँ से आए फिर अभी हमको क्या, क्योंकि कहा जा रहा है कि कॉर्पोरेट में डाल देंगे, निगम में डाल देंगे, तो उसकी स्थिति क्या हो जाएगी?
तो वही तो मैं बोला, कॉर्पोरेट बोलने के लिए तो लोग कुछ भी बोलते रहे ना, कॉर्पोरेट में डाल देंगे, निगम में डाल देंगे, पैरामिलिट्री फोर्सेज में डाल देंगे, लेकिन क्या मैंने वही पहला क्वेश्चन बता दिया, पैरामिलिट्री फोर्सेज का ट्रेनिंग बंद नहीं कराया, इसका मतलब वहां नहीं जा रहा है, बहुत दो चार परसेंट जाए तो दूसरी बात है। दूसरा मैंने बताया कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड, क्या कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जो टेक्निकली क्वालिफाइड कोई इस तरह के जो लोग चाहिए उनको मैनेजमेंट क्वालिफाइड, तो क्या हम वो सिखा रहे हैं उस सोल्जर को? उसमें तो स्किल है ही नहीं, तो वहां भी जाकर के वो सिक्योरिटी गार्ड का काम करवाएंगे।
इसमें एक चीज और है कि कहा गया कि उनकी वर्दी अलग होगी, उनका तमगा अलग होगा, तो क्या ये जो एक तरह से कहा जाता है कि आर्मी का मतलब है कि भाई तीनों सेना, लेकिन एक क्या उनको एक तरह से अलग हटाकर देखा जाएगा कि नहीं भाई आप चार साल के लिए हैं?
अवश्य, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं। ये बहुत अच्छा चीज आपने पकड़ा कि रेगुलर आर्मी में रहते हुए भी जैसे ही उसकी वर्दी अलग होगी, बेशक इन्होंने ये सोचा होगा कि उसको एम्प्लॉय करते समय हम वैसा जो बहुत ज्यादा टफ है उस पर टफ जॉब पे नहीं दे करके इसको सॉफ्ट में रखेंगे, लेकिन जो दूसरा रेगुलर वाला है इसको नजर नजर हाँ हीन भावना उसमें लाएगा, उसको लुक डाउन करेगा, क्या अच्छा तुम लोग ये वाला है, हाँ ये चार साल मतलब छह महीना वाला ट्रेनिंग वाला, चार साल के बाद जाना है, उनसे न उसको क्या बोलते हैं, एक अफिलिएशन होता है।
हीन भावना हटाओ। हम्म।
यही तो मैं बोल रहा था, फौज में जज्बा बहुत बड़ा काम होता है, दोस्ताना, तभी एक दूसरे के लिए गोली खाने के लिए तैयार रहता है। आपने देखा होगा, चाहे सुना होगा, पेपर में सुना होगा, लोगों के संस्मरण सुने होंगे कि हम उनको धक्का देकर के हटाया और खुद गोली खाया। ये अब नहीं रहेगा,
कई फिल्मों में दिखाए जाते हैं कि भाई आगे जाना है तो कौन जाएगा, तो सर हम जाएंगे, हम जाएंगे, हम जाएंगे। क्या ये जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं इससे थोड़ा कम होंगी?
बहुत कम होंगी ये। वही मैं बोल रहा था, इसलिए मैंने फिल्में नाम नहीं लिया, मैं हकीकत बोल रहा हूं कि जो आपने सुना होगा संस्मरण, जो हमारे वीर सेनानी बताते रहते हैं कि ऑपरेशन के दास्तां बताते हैं, तो वहां पे सुना आपने ऐसा। फिल्म में कोई बोलेगा कि फिल्म में तो चलो ऐसे ही दिखा दिया जाता, हालांकि उसमें से काफी चीज सही रहता है। तो मैं यही बताना चाह रहा था, वो जज्बा, वो मनोबल, वो भाईचारा, कॉमरेडरी, टीम स्पिरिट, ये सब नहीं रहेगा। दूसरा ट्रेडिशंस, अपना क्वार्टर गार्ड का झंडा के लिए जीना है और मरना है, वो चार साल में नहीं आएगा।
नहीं आएगा।
मतलब जब तक आएगा, जब तक उसमें आएगा तब हम उसको हटा दे रहे हैं, तो फिर नया सेट आ गया, सो, ये सब चीजें हैं जो मुझे लगता है कि फ्लॉड है, वेल थॉट ऑफ नहीं है। इसको आजमाना ही अगर था प्रयोग, प्रयोग के तौर पे तो आर्म्ड फोर्सेज पे नहीं करके पैरामिलिट्री फोर्सेज या कहीं और पे इसका इस करके देख लेते और तब जा करके इसका देखते इसमें फ्लॉज क्या हैं, इसके गुण क्या हैं, दोष क्या हैं, और उनको एड्रेस करते हुए फिर आप पूरी इस तरह से 75% को आउट नहीं करके मे बी एक कहीं ना कहीं आ, कुछ और आप एक संतुलन बनाने की कोशिश करते हैं।
तीनों सेना प्रमुख ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसकी जानकारी दी। इसमें जो वेतन रखा गया है सर उस पर भी बात कर लेते हैं। कहा गया कि पहले साल में तीस तीस हज़ार सैलरी रहेगी, फिर तीन तीन जो है एक साल पे तीन हज़ार बढ़ाएगा। लेकिन जिस प्रकार से आर्मी का एक तरह से औहदा होता है, पैसे से इतर उनको देखा जाता है। अब मान लीजिए कि वो ड्यूटी चार साल की ड्यूटी में कोई लड़ाई में गए या कुछ में भी गए, वहाँ उनकी जान चली जाती है, तो क्या उनको शहीद का दर्जा मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस पर अभी चीज़ क्लियर नहीं है।
करेक्ट। सो जैसा कि आपने बताया कि यस, पहली बात तो आप ये देख लीजिए जो भी सेनाध्यक्ष होंगे वो उनसे राय ली गई होगी और जो भी उनकी सहमति असहमति उनके विचार ये सब है उन्होंने व्यक्त किया होगा। बावजूद उसके एक लार्जर पर्सपेक्टिव नेशनल लेवल पे जो दिया गया है तो सरेआम सेनाध्यक्ष कुछ नहीं बोलेंगे या कोई भी, चाहे वो सेनाध्यक्ष हो या एक आ, सरकारी महकमे का सबसे नीचे लेवल का भी कोई नहीं हो, खुलेआम नहीं बोलेगा। तो मेरा कहना यह है कि ये जो पहले साल में तीस हज़ार उसको सैलरी मिलेगा, जिसमें कि इक्कीस हज़ार हाथ में मिलेंगे, दूसरे साल में तैंतीस हज़ार है और बाईस हज़ार तेईस हज़ार उसको हाथ में मिलेंगे, और तीसरे साल में साढ़े छत्तीस हज़ार उसको सैलरी होती है, जिसमें से कि तकरीबन उसको पच्चीस हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया मिलेगा, और चौथे साल में चालीस हज़ार उसको सैलरी होगी जो कि अट्ठाईस हज़ार रुपया उसके हाथ में मिलेगा। और शहीद होने पे यस दिया गया है सुटेबल कॉम्पनसेशन, I think एक करोड़ की ऐसी व्यवस्था की गई है, तो वहां तक तो ठीक है। लेकिन मैं ये बोल रहा हूं कि उसके बाद क्या, चार साल के बाद क्या, और क्या उसके एक्स सर्विसमैन का स्टेटस आपने दिया तो इतने सारे एक्स सर्विसमैन आपके आपके कंट्री में हो जाएंगे कि उनको भी मैनेज कर पाना और जो वर्तमान एक्स सर्विसमैन है उनको मैनेज कर पाना संभव नहीं रहेगा।
क्योंकि अभी लड़ाई चल रही पुरानी पेंशन की।
वही बता रहा हूं कि पेंशन तो बचाना ही है, इनने पुरानी पेंशन तो देना नहीं है, तभी ये अग्निवीर वाला सिस्टम ला रहे हैं, राइट, अग्निपथ।
हाँ, बचाना है, हाँ, देना है, हाँ, हाँ,
लेकिन मेरा ये कहना है कि क्या उसको आप एक्स सर्विसमैन का दर्जा देंगे?
हम्म,
क्योंकि आज हमारी सरकार, हमारी मिलिट्री जो है वो एक्स सर्विसमैन के लिए भी काफी वेलफेयर स्कीम रखी हुई है, जो कि हमारा वो सर्विस कंडीशन जब रिक्रूट होते थे उस समय से ही ये चला आ रहा है। अगर वो जब दे देंगे तो हमारे लिए जो वर्तमान व्यवस्था है, वर्तमान इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो अनमैनेजेबल हो जाएगा। तो क्या इसका मतलब कि उनको आप एक्स सर्विसमैन की स्टेटस नहीं देंगे?
हम्म,
तो देखिए, उस वही तो मैं बता रहा हूं कि एक जो हमारा नौजवान है उसको उसकी जो मजबूरी है, शायद उसकी व्यवस्था को एक तरह से हम भुना रहे हैं और उसका फायदा उठा रहे हैं कि तुम्हें जॉब दे रहे हैं और जॉब नहीं भी दे रहे हैं।
ठीक है, एक जो है पूर्व सेनाधिकारी हैं वीरेंद्र धनोआ जी ट्वीट कर रहे हैं कि professional militaries usual don't run employment scheme just same. क्या कि उनका कहना है कि ये जो सेना वाला जो काम है उसको आप नौकरी यो, रोजगार योजना नहीं समझिए, मैं बस ये कह रहा हूँ। इस पर आप क्या कहें?
Absolutely it is a way of life. हम लोग यही बोलते हैं कि हम सेना में रोजगार के लिए नहीं आए हैं और वहां अगर रोजगार के लिए आ, पर हंसते हुए गोली खाते हैं और बगैर किसी हिचकिचाहट के लोग फ्रंट पे जाता है, क्योंकि ये रोजगार नहीं है। वो का झंडा, भारत का जो झंडा है वो है भारत माता है, तो ये जज्बा है, ये रोजगार से मच मच बियॉन्ड है। तब जाकर के हमारी भारतीय सेना, जो प्रोफेशनल आर्मी है, वो विजय प्राप्त करती है। आज तक हमारी आर्मी कहीं भी फेल नहीं किया है कंट्री को, चाहे सरहद हो या फिर चाहे वो बाढ़ हो, चाहे कहीं और पे ब्रिज बनाना हो या कहीं और आपदा प्रबंधन हो, बोरवेल से बच्चे निकालना हो या फिर रेलवे स्टेशन पे ब्रिज बनाना हो, कोई भी काम दिया गया है तो फौज ने बहुत अच्छे से किया है। वो इसीलिए कि जो अभी तक का इथोज है, जो जज्बा है, जो एक वैल्यू सिस्टम है, वो सब कायम है। ये सब चार साल में नहीं आता है, इसके लिए दशकों निकल जाते हैं, दस साल पंद्रह साल आते आते बंदा बिल्कुल वेटरन हो जाता है और यूनिट के लिए जान देने के लिए तैयार रहता है।
हम्म। ठीक है, हमसे बात करने के लिए बहुत धन्यवाद सर। प्रवीण जी थे, ब्रिगेडियर रहे हैं। आ, सरकार ने जो योजना निकाली उसको लेकर के दो चीज़ बहुत स्पष्ट दिख रही है। पहले जो सरकार की किरकिरी होती है रोजगार पर, उसको सरकार हल्का करना चाहती है, और साथ में जो पेंशन का जो बोझ है उसको भी सरकार हल्का करना चाहती है। लेकिन सर का जैसा कहना है कि जो सेना का स्पिरिट है, जो एक तरह से जो जज्बा होता है, वो चार साल में आने की चीज़ नहीं है। आपने सुना होगा कई फिल्मों में दिखाया गया, सर ने अपना एक्सपीरियंस भी बताया कि अगर मरने और मारने की बात आती है तो कई जो सेना के जो लोग होते हैं वो आगे आ जाते हैं कि पहले जो है आप हमको मारिए, देश के लिए हम जान देने के लिए पहले तैयार हैं। लेकिन क्या ये चार साल में हो पाएगा? चार साल के बाद उनके लिए क्या लाइफ होगा, आगे उनके लिए क्या व्यवस्था किया जाएगा, ये सब चीज़ एक बड़ा सवाल है। हालांकि ये सब सवालों का जवाब जो है अभी तक सरकार के तरफ से मिला नहीं है। हमारा काम रहेगा उनसे सवाल जरूर करना। जनता जंक्शन आप देख रहे थे, आपकी क्या प्रतिक्रिया है अभी नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।